तो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप 2023 में आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, या फिर जो रिलेशनशिप्स हैं वो और स्ट्रॉन्ग होते हुए दिख रहे हैं, उनमें ग्रोथ आती हुई दिख रही है, मैच्योरिटी लव में आती हुई दिख रही है, या रिलेशनशिप्स मैच्योर होते हुए दिख रहे हैं। बट फिर भी जो चीज़ें आपको परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, आपके माइंड में बहुत एक you know उलझन सी क्रिएट कर रही थी, आप धीरे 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 उनसे बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं और एक रोशनी सी होती हुई दिख रही है। तो चलिए वर्गोस आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। इस रीडिंग में आप देखेंगे कि 2023 आपके सन साइन के लिए, आपके डिफरेंट लाइफ के एरियाज के लिए कैसा रहेगा, क्या ब्लेसिंग्स 2023 आपके लिए लेकर आ रहा है, कौन से सिग्निफिकेंट मंथ्स आपके लिए 2023 में रहेंगे, क्या आप लोगों के लिए गाइडेंस रहेगी जिसको फॉलो करके आप अपने लिए 2023 को और बेहतर कर सकते हैं। ये रीडिंग बहुत बहुत एक्साइटिंग रहने वाली है क्योंकि इस रीडिंग में मैंने दो मेजर चेंजेस किए हैं। सबसे पहला, बहुत सारे लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखते हैं कि मैम प्लीज़ आप हमारे सामने कार्ड्स निकाला करें। एक्चुअली मैं तुरंत मेडिटेशन के बाद कार्ड्स निकालती हूँ, उस टाइम पे फ्रेम ऑफ माइंड नहीं होता है कि मैं रिकॉर्ड करूँ, लेकिन इस रीडिंग में जब मैं आपके 2023 के कार्ड्स निकाल रही हूँ, उसको मैंने रिकॉर्ड किया है, आपके साथ शेयर किया है, तो आप अपने कार्ड्स को निकलता हुआ देखेंगे। एंड सेकेंडली, इसमें मैंने हॉरोस्कोप स्प्रेड किया है। हॉरोस्कोप में 12 हाउसेस होते हैं जो आपके लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो बहुत डिटेल में आप जानेंगे कि आपकी लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ में 2023 में क्या हो रहा है। And before I start the reading, wish you all a very very happy new year. I really wish कि 2023 आपके लिए ढेर सारी खुशियाँ, ढेर सारा प्यार, ढेर सारी सक्सेस लेकर आए। जो भी आपने अपने लिए गोल्स बनाए हैं 2023 के लिए, उनको आप ज़रूर ज़रूर अचीव करें। और एक वीडियो भी मैंने स्पेसिफिकली 2023 की जनरल एनर्जीज़ के लिए बनाया है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं और उसमें टिप्स भी हैं कि कैसे आप अपने लिए 2023 को और बेहतर करें। एंड एक और चीज़ आपसे कहना चाहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस लें। जिस भी लाइफ के एरिया के लिए आपको लगे कि भाई बहुत पॉजिटिव कार्ड नहीं है, उसको देख के बिल्कुल भी आपने परेशान नहीं होना है। इनफैक्ट कैसे आप उस लाइफ के एरिया को और बेहतर कर सकते हैं, उसके ऊपर आपने ज़्यादा फोकस करना है और इस रीडिंग को आपने एज गाइडेंस लेना है। क्योंकि देखिए, इसी इंटेंशन के साथ मैंने ये रीडिंग आपके लिए बनाई है कि ये रीडिंग आपको हेल्प करे जो आप खुद के लिए 2023 में चाहते हैं उसको क्रिएट करने के लिए 2023 को कैसे आप बेहतर कर सकते हैं, उस इंटेंशन के साथ मैंने रीडिंग बनाई है और प्लीज़ आप भी इसी इंटेंशन के साथ इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं आपकी रीडिंग।
तो चलिए वर्गोज़, आप लोगों के लिए देखें कि 2023 आपके लाइफ के डिफरेंट एस्पेक्ट्स के लिए क्या लेकर आ रहा है, या फिर ओवरऑल के लिए 2023 आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मैं हॉरोस्कोप स्प्रेड कर रही हूँ। हॉरोस्कोप में 12 हाउसेस होते हैं और मैं यहाँ पर 12 कार्ड्स ईच हाउस के लिए निकालूंगी एंड आपको साथ के साथ उस हाउस का सिग्निफिकेंस क्या है, रोल क्या है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले आपके लिए आपके कार्ड्स शफल कर लेते हैं अच्छे से। Virgo year 2023 yearly reading, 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 Virgo 2023 yearly reading, Virgo 2023 yearly reading, Virgo 2023 yearly reading. 2023 Virgos के लिए कैसा रहेगा डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ के लिए? 2023 वर्गोज़ के लिए कैसा रहेगा, चलिए देखते हैं वर्गोज़। तो सबसे पहले हम फर्स्ट हाउस के लिए कार्ड निकालेंगे। फर्स्ट हाउस सेल्फ का होता है एंड फर्स्ट हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the star. Second house wealth का होता है, पोजीशंस का होता है, एसेट्स जो भी आप बनाते हैं, खरीदते हैं, उनका होता है एंड इसके लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। थर्ड हाउस सिबलिंग्स का होता है, आप कैसे सोचते हैं, आप कैसे कम्युनिकेट करते हैं, और शॉर्ट ट्रैवल्स का भी होता है एंड इसके लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। फोर्थ हाउस को हम सुख स्थान कहते हैं। सो फोर्थ हाउस मदर का घर होता है, व्हीकल प्रॉपर्टी भी फोर्थ हाउस से आती है एंड फोर्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ten of swords. Fifth house love romance का होता है, जो लोग you know conceive करना चाहते हैं उसके लिए भी हम फिफ्थ हाउस को देखते हैं। एजुकेशन का होता है, प्लेजर्स का होता है एंड फिफ्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए है king of cups. Sixth house health का होता है, जो हम service you know in general लोगों के लिए करते हैं उसका होता है। और प्रोफेशनल फ्रंट में जो जॉब करते हैं, क्योंकि देखिए job is equal to service, तो उसके लिए भी सिक्स्थ हाउस होता है एंड सिक्स्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए है king of wands.
सेवेंथ हाउस मैरिज का होता है, आपके पार्टनर का होता है, स्पाउस का होता है। ओवरऑल बिजनेस में भी पार्टनरशिप्स जो होती हैं वो भी हम सेवेंथ हाउस से देखते हैं। इसके लिए आपके लिए द चैरियट का कार्ड है। Eighth house endings and beginnings का होता है। एट्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। नाइन्थ हाउस लक हाउस होता है, लॉन्ग ट्रैवल्स का होता है। हायर एजुकेशन भी हम नाइन्थ हाउस से देखते हैं। एंड धर्म स्थान होता है, स्पिरिचुअलिटी का भी घर होता है। इसके लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। टेंथ हाउस प्रोफेशन का होता है, इसको हम कर्म स्थान भी कहते हैं। टेंथ हाउस के लिए आपके लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। इलेवेंथ हाउस गेन हाउस होता है, सोशल सर्कल की बात करता है, आपके फ्रेंड सर्कल या फिर फ्रेंड्स की भी बात करता है। इसके लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। ट्वेल्थ हाउस आपके जो सबकॉन्शियस लेवल पे फियर्स होते हैं, एक्सपेंडिचर होता है, फॉरेन कंट्री से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उनको भी हम ट्वेल्थ हाउस से देखते हैं। एंड इसके लिए आपके लिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड है। अब हम ओशो ज़ेन से ऐसे ही ट्वेल्व कार्ड्स निकालेंगे और डिटेल में इन्हीं एरियाज़ के बारे में जानने के लिए हाउसेस मैंने आपको बता दिए हैं। So I just shuffle the cards and take out twelve houses. आपकी रीडिंग में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी कि क्या हर कार्ड का मतलब है और क्या डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ आपके रहेंगे 2023 में। तो सबसे पहले कार्ड्स को हम शफल करेंगे। वर्गोस कन्या राशि ईयरली रीडिंग 2023। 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 Okay, first house adventure, second house understanding, third house we are the world, fourth house comparison, fifth house the fool, and sixth house change. Seventh house, friendliness, and eighth house, dream, and ninth house, healing, and tenth house, politics, eleventh house, past life, and twelfth house, aloneness. अब देखते हैं वर्गोस की आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस रहेगी 2023 में, जिसको फॉलो करके आप 2023 की एनर्जीज़ को अपने लिए और बेहतर कर पाएंगे। So Virgos 2023 overall guidance, Virgos overall 2023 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 guidance. ये है before completion, keeping still, and यहाँ पर मैं तीन कार्ड्स निकालूंगी। So the third card for you is great power. ये हो गई वर्गोज आप लोगों के लिए गाइडेंस। अब हम फोकस एरियाज देख लेंगे कौन से रहेंगे, या फिर you know ये फोकस एरिया वाले कार्ड्स भी आपको क्या गाइडेंस दे रहे हैं। Virgos year 2023 yearly reading, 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 Virgos 2023 yearly reading, Virgos 2023 yearly reading, Virgos year 2023 yearly reading.
सबसे पहला कार्ड आपके लिए है root power Gemini,
सेकंड है आपके लिए Mercury Virgo, if you want you can read also. And third आपके लिए है यहाँ पर प्लूटो स्कॉर्पियो। अब वर्गोस आपके लिए ब्लेसिंग्स देखेंगे और फिर हम देखेंगे क्या सिग्निफिकेंट मंथ्स आप लोगों के लिए 2023 के लिए रहेंगे। So Virgos year 2023 blessings, Virgos year 2023 blessings, क्या ब्लेसिंग्स ईयर 2023 वर्गोस के लिए लेकर आ रहा है, क्या ब्लेसिंग्स ईयर 2023 वर्गोस के लिए लेकर आ रहा है। Virgos year 2023 blessings, Virgo year 2023 blessings, Virgo year 2023 blessings, क्या ब्लेसिंग्स 2023 वर्गोस के लिए लेकर आ रहा है, क्या ब्लेसिंग्स 2023 वर्गोस के लिए लेकर आ रहा है। हम्म, टेलीफोन, ओके, यहाँ पे भी मैं तीन कार्ड्स निकालूंगी। The other card is hammock and third card is emerald. Okay, अब देखते हैं वर्गोस कौन से सिग्निफिकेंट मंथ्स आपके लिए रहेंगे ईयर 2023 में। Virgo's year 2023 significant months, Virgo's year 2023 significant Virgo's year 2023 significant months, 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 Virgo's year 2023 significant months. September, August, June. तो ये हैं आपके लिए significant months. Now I'll see you in your reading Virgos and explain you in detail कि इन कार्ड्स का क्या मतलब है एंड uh, क्या ब्रॉडर लेवल पे 2023 आप लोगों के लिए डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ के लिए लेकर आ रहा है। तो चलिए वर्गोस आपकी रीडिंग शुरू करते हैं और मैं फर्स्ट हाउस से स्टार्ट करूंगी। फर्स्ट हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं एडवेंचर एंड द स्टार।
और ये कार्ड्स देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए अगर मैं देखूं तो कहते हैं कि 2023 में आप स्टार बन सकते हैं। यहाँ पे स्टार का मतलब सेलिब्रिटी है, यानी कि आपको आपके लव्ड वंस या फिर ओवरऑल लोगों की तरफ से एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन मिल सकता है और आप थोड़ा सा लाइमलाइट में रह सकते हैं। अगेन देखिए सोशल मीडिया में या फिर अदरवाइज़ भी आपकी एक नेम फेम हम कह सकते हैं किसी लेवल पे मिल सकता है या फिर मिल रहा है। एंड देखिए पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप कंफ्यूज थे या फिर परेशान थे, आप ना उम्मीद हो रहे थे, उम्मीद खो रहे थे, क्योंकि ये घर सेल्फ की बात करता है तो यहाँ पे सेल्फ से ही रिलेटेड अगर पीछे ये चीज़ें थी, यानी कि आप खुद को लेकर इतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे थे या फिर आपको ऐसे लग रहा था कि भाई आपने सबके लिए इतना करा और आपको इतना रिस्पॉन्स नहीं मिला या फिर वो अप्रिसिएशन, वो रिकग्निशन नहीं मिली, तो कहीं 2023 में अगेन देखिए आपको काफ़ी एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है और बहुत सारी चीज़ें सेल्फ से रिलेटेड क्लियर होती हुई दिख रही हैं। एक बहुत पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ भी अगर आप एडवेंचर करना चाह रहे थे, यहाँ पे कुछ लोगों के लिए लिटरली एडवेंचर हो सकता है और कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ चीज़ों को लेकर आप बहुत सेफ चल रहे थे, आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे थे, किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे थे, तो कहीं यहाँ पर देखिए 2023 में एडवेंचर का कार्ड कहता है कि आप बेबी स्टेप्स, you know, जो भी आपकी डिज़ायर, जो भी आपका ड्रीम था उसकी तरफ लेते हुए दिख रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई रिस्क लेना है, कोई चांस लेना है तो वो भी आप लेते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए आप बहुत सोच समझ के, बहुत कैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं, बट फिर भी जो चीज़ें आपको परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, आपके माइंड में बहुत एक you know उलझन सी क्रिएट कर रही थी, आप धीरे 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 उनसे बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं और एक रोशनी सी होती हुई दिख रही है। I don't know आप लोग इस कार्ड को कितना देख पा रहे हैं, और अगर आप इस कार्ड को देखना चाहते हैं तो मैंने आपसे वो वीडियो शेयर करी है जिसमें मैं कार्ड्स निकाल रही हूँ, आप उसको रेफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो एक बच्चा अंधेरे में से बाहर निकल रहा है और उसके सामने रेनबो कलर्स हैं, लाइट है, और देखिए कहीं स्टार का कार्ड भी रोशनी की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि स्टार का कार्ड सेलिब्रिटी की भी बात करता है। तो स्पेशली जो लोग इन्फ्लुएंसर हैं या फिर सोशल मीडिया में बहुत एक्टिव हैं उनके लिए तो ये एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी रहती हुई दिख रही है। और जो लोग सोशल मीडिया में एक्टिव नहीं हैं या फिर इस फील्ड में नहीं हैं, उनको इन जनरल ही जो भी लव्ड वन है, क्लोज वंस हैं, उनसे काफ़ी एक अगेन मैं कहूँगी अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है।
और आप बहुत ट्रांसपेरेंसी अपने आप से लेकर या फिर जो भी लोग आपके आसपास हैं उनसे लेकर रखते हुए दिख रहे हैं, बहुत गिविंग रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत विजडम, बहुत एक समझदारी भी चीज़ों को लेकर या फिर इन जनरल आपके सेल्फ से रिलेटेड 2023 में रहते हुए दिख रही है। तो देखिए नटशेल में 2023 आपके सेल्फ के लिए बहुत बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, सेल्फ ग्रोथ होती हुई दिख रही है, सेल्फ you know एक अंडरस्टैंडिंग आती हुई दिख रही है। सेल्फ से रिलेटेड अगर कुछ फियर्स थे, इनसिक्योरिटीज़ थी या जो भी चीज़ें थी वो कहीं क्लियर होती हुई दिख रही हैं। आप उम्मीद you know एक रखते हुए दिख रहे हैं या फिर आप खुद को लेकर या चीज़ों को लेकर बहुत होपफुल रहते हुए दिख रहे हैं। और जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में 2023 में हो रही हैं बहुत पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ आप उनको करते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि नटशेल में एक पॉजिटिविटी भी 2023 में रहती हुई दिख रही है। सेकेंड हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of pentacles and understanding. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि फाइनेंसेस से रिलेटेड या मनी, पैसा, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड 2023 बहुत ग्रेट या फिर बहुत सुपर डुपर नहीं रहने वाला है, क्योंकि देखिए इस एरिया से रिलेटेड छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं और सबके लिए चैलेंजेस डिफर रहेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बड़ी चीज़ अगर आप ख़रीदना चाह रहे थे तो उससे रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं, यानी कि इतना आसान आपके लिए नहीं रह रहा है। और ओवरऑल के लिए मैं कहूँगी कि मनी सरप्लस नहीं रहता हुआ दिख रहा है, अबंडेंट नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम पैसा तो जितना हो उतना ही कम होता है, लेकिन देखिए कहीं 2023 में आपको फाइनेंसेस को मैनेज करना पड़ सकता है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और कहूँगी कि थोड़ा सा अगर आप पहले से ही इस रीडिंग को देख रहे हैं तो मनी फाइनेंसेस से रिलेटेड संभल के खर्चा करें, संभल के चीज़ों को करें, यानी कि बहुत लाविशली आप खर्चा ना करें, बहुत ज़्यादा you know आप अगर स्पेंड कर रहे हैं चीज़ों पे तो वो आप ना करें। 2023 में थोड़ा सा पैसे से रिलेटेड कॉशियस, कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है। और देखिए नीचे यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग का कार्ड भी उसी चीज़ को कह रहा है जो मैं आपको कह रही हूँ। हो सकता है कि वर्गोज़ आप बहुत ज़्यादा संभल के, बहुत ज़्यादा सोच समझ के खर्चा कर रहे हैं, कुछ चीज़ें खरीदना चाह रहे हैं, लेकिन जब तक कि आप श्योर नहीं हो रहे हैं, जब तक कि आपको बहुत ज़्यादा एक कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, आप नहीं खरीद रहे हैं। और जो वर्गोज़ ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि ऐसी एनर्जीज़ में रहें। और देखिए इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि अगर आपने किसी से पैसे लेने हैं तो 2023 में बहुत ज़्यादा चांसेस नहीं है कि आपको वो पैसे मिलेंगे, या फिर देखिए अगेन मैं कहूँगी कि फाइनेंशियल सपोर्ट या फिर फाइनेंशियल एक हेल्प भी अगर आप चाहेंगे तो बहुत इजीली नहीं मिलती हुई दिख रही है। तो यहाँ पे अगेन आपके लिए यही गाइडेंस होगी कि पैसे को थोड़ा सा संभाल के चलें, पैसे को आप बिल्कुल बिना सोचे समझे 2023 में ना खर्च करें। देखिए मैंने आपको पहले भी बोला है कि टैरो एस्ट्रोलॉजी गाइडेंस के लिए होते हैं, तो इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना। इस चीज़ को सुन के आपने अपने मन में और क्लियर होना है कि भाई मनी एक ऐसा एरिया है जिसमें आपने थोड़ा सा सोच समझ के चलना है। अगेन बहुत लाविश नहीं होना है। अगेन you know आपने जो खर्चे हैं मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम करते हैं जिनकी ज़रूरत नहीं होती है, उनको नहीं करना है। थर्ड हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of pentacles and we are the world. और थर्ड हाउस सिबलिंग्स का होता है, तो देखिए सिबलिंग से रिलेटेड 2023 ठीक ठाक यानी कि बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है। और इस घर से कहीं हम आपके सिबलिंग्स के लिए भी चीज़ों को देखते हैं तो सिबलिंग्स के लिए अगर हम देखें तो फाइनेंशियली चीज़ें ठीक रहती हुई दिख रही हैं, फाइनेंशियल ग्रोथ भी उनके लिए रहती हुई दिख रही है। और देखिए बहुत एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आप दोनों के बीच में डीलिंग रहती हुई दिख रही है। हो सकता है कि आप अपने सिबलिंग्स को फाइनेंशियल सपोर्ट दे रहे हैं या फिर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो देखिए बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत एक फाइनेंशियल सपोर्ट आपको आपके सिबलिंग से मिल सकता है। हालांकि देखिए सेकेंड हाउस में हमने देखा कि बहुत ईजीली नहीं मिलेगा, लेकिन you know आसानी से अगेन मैं कहूँगी नहीं मिलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत अगर किसी भी तरीके का फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, फाइनेंशियल लेन देन है, तो वो आपके और आपके सिबलिंग्स के बीच में रहता हुआ दिख रहा है। और हम यहाँ से you know आपके सोचने का तरीका, आपके बात करने के तरीके को भी देखते हैं तो 2023 में एक प्रैक्टिकल तरीके से आप चीज़ों को ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know realistic होके अगेन आप प्लानिंग ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं, या फिर आपका कम्युनिकेशन भी बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक हो रहा है। बहुत इमोशनल ओवरऑल आप चीज़ों को लेकर नहीं सोच रहे हैं, नहीं कम्युनिकेट कर रहे हैं। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हाँ भाई अब आप अपने लव रिलेशनशिप्स में अपना लव ही नहीं एक्सप्रेस करेंगे, ज़रूर आप करेंगे, लेकिन बैक ऑफ द जो एक एनर्जी होती है वो प्रैक्टिकल रियलिस्टिक ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और वैसे भी वर्गोज़ आप लोग प्रैक्टिकल होते हैं, रियलिस्टिक होते हैं, तो ये एक वाइब, ये एक एनर्जी आपकी सोच में, आपके थॉट्स में, आपके कम्युनिकेशंस में रहती हुई दिख रही है। ये घर शॉर्ट ट्रैवल्स का भी होता है, तो यहाँ पर देखिए वी आर द वर्ल्ड का card out of the country भी ट्रैवल करने की बात करता है और ये घर है शॉर्ट ट्रैवल्स का। तो आपकी कंट्री के आसपास जो भी कंट्रीज़ हैं आप उनमें ट्रैवल कर सकते हैं। शॉर्ट ट्रैवल रह रही है लेकिन बहुत फ्रीक्वेंटली या फिर बहुत ज़्यादा आप शॉर्ट ट्रैवल्स नहीं करते हुए दिख रहे हैं। शॉर्ट ट्रैवल पे अगेन आपका खर्चा भी होता हुआ दिख रहा है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि बहुत फ्रीक्वेंटली मैं कहूँ या फिर बहुत ज़्यादा ही आपकी शॉर्ट ट्रैवल्स हो रही हैं वो नहीं रहता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट देखिए वी आर द वर्ल्ड का कार्ड कहीं you know आपकी कंट्री के आसपास जो भी कंट्रीज़ हैं, नेबरिंग कंट्रीज़ हैं या अगेन मैं कहूँगी पास में हैं, उनमें आप ट्रैवल करते हुए दिख रहे हैं। एंड ये देखिए एक चीज़ मैंने मिस करी, वी आर द वर्ल्ड के कार्ड में बहुत सारे लोगों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है और ग्रुप में you know कोई चीज़ सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो आपकी एक सोच या फिर आपके थॉट्स में ये भी रह सकता है कि कैसे आप और लोगों के साथ जुड़ें, कैसे अपनी कम्युनिटी के साथ जुड़ें या फिर कोई ग्रुप ऑफ लोग हैं उनके साथ आप जुड़ें, या इन जनरल ही आप थोड़ा सा इस चीज़ के बारे में सोचना चाहते हैं या फोकस करना चाहते हैं कि कैसे आप अपना सोशल सर्कल और बढ़ाएं, कैसे और लोगों से आप कनेक्ट करें। एंड हो सकता है देखिए जो लोग आउट ऑफ द कंट्री हैं उनके साथ भी आपका कम्युनिकेशन ज़्यादा हो रहा है, उनके साथ भी आपका कनेक्शन ज़्यादा बढ़ रहा है, कनेक्शन ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा है, क्योंकि देखिए ये कार्ड कम्युनिकेशन का है और यहाँ पे again we are the world का कार्ड है। तो फिर से मैं कहूँगी आउट ऑफ द कंट्री जो लोग हैं उनके साथ आपका कम्युनिकेशन, उनके साथ आपकी बातचीत ज़्यादा हो रही है, उनके साथ आपका बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा है, उनके साथ फाइनेंशियल या मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक लेन देन भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड फोर्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of swords and comparison. और देखिए ये कार्ड्स कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करते हैं और फोर्थ हाउस से व्हीकल्स आते हैं, प्रॉपर्टी आती है। फोर्थ हाउस को हम सुख स्थान भी कहते हैं। फोर्थ हाउस मदर का भी घर होता है, आपके रेजिडेंस का भी घर होता है। तो देखिए अगेन इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक एंडिंग बिगनिंग कहीं 2023 में रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप घर शिफ्ट कर रहे हैं या घर से रिलेटेड कोई एंडिंग बिगनिंग हो रही है, यानी कि घर पे लोन था या कुछ भी इश्यूज थे वो एंड हो रहे हैं, एक नई बिगनिंग हो रही है। लेकिन देखिए इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कहीं एक कंफर्ट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, कहीं you know थोड़ा सा आप ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा आप ज़्यादा चीज़ों को एनालाइज करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अगर आपकी मदर के साथ कुछ भी इश्यूज चल रहे थे, कुछ भी मसले चल रहे थे, वो एंड हो रहे हैं, नए तरीके से आप चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। अगेन देखिए ओवरऑल के लिए ही ये एंडिंग बिगनिंग कहीं बहुत कंफर्टेबल नहीं रहती हुई दिख रही है।
कुछ के लिए हो सकता है कि मदर की हेल्थ पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर कार्ड सिंपली आपको बोल रहे हैं कि 2023 में आपको आपकी मदर की हेल्थ का ख्याल रखना है। देखिए ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे वर्गोज इस रीडिंग को देख रहे हैं, तो मैं ये नहीं कहूँगी कि सभी वर्गोज की मदर से, मदर की हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ हैं। कुछ के लिए देखिए मदर से रिलेटेड हेल्थ इश्यूज़ रह सकते हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों के बीच में कुछ इश्यूज़ चल रहे हैं, या फिर इतना ज़्यादा एक you know प्यार मोहब्बत नहीं रह रही है, या फिर देखिए ब्रॉडर लेवल पे मैं कहूँगी कि रिलेशनशिप बहुत ग्रेट नहीं है, कुछ इश्यूज़ कुछ मसले रह रहे हैं और कहीं देखिए उनको आप एंड करना चाह रहे हैं, आपकी मदर एंड करना चाह रही हैं। अगेन एंडिंग कहीं इतनी ज़्यादा स्मूथ नहीं रह रही है, बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए कंपैरिजन का कार्ड लिटरली you know किसी चीज़ को किसी चीज़ से कंपेयर करने की बात करता है, तो यहाँ पे किसी भी तरीके का कंपैरिजन चल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप अपने घर को किसी और घर से कंपेयर कर रहे हैं, अपनी मदर की एनर्जीज़ को किसी और की मदर की एनर्जीज़ के साथ या बिहेवियर के साथ कंपेयर कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये भी हो सकता है आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आपकी मदर कितनी अच्छी हैं, या फिर you know again इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए क्योंकि ये टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो अगर हेल्थ से रिलेटेड कुछ भी इश्यूज़ आपकी मदर के लिए रहें तो वो बैक ज़्यादा मुझे दिख रही है, यानी कि बैक में थोड़ा दर्द रह सकता है। तो देखिए यहाँ पर माइनर आर्काना का कार्ड है, कोई मेजर चीज़ मैं नहीं कहूँगी, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि जिन भी वर्गोस की मदर की स्पेशली अगर हेल्थ ठीक नहीं है तो यहाँ पे बहुत क्लियर मैसेज है कि हेल्थ का आप थोड़ा ज़्यादा ख्याल रखें और अपनी मदर को भी ये चीज़ कन्वे कर सकते हैं। <clears throat> और देखिए हम इसको सुख स्थान भी कहते हैं, तो देखिए उस तरीके से आप चीज़ों को एंजॉय करते हुए नहीं दिख रहे हैं, या मैं कहूँगी कि एक बहुत ज़्यादा कंफर्ट you know आप नहीं एंजॉय कर रहे हैं या कंफर्टेबल चीज़ें नहीं रह रही हैं। जैसे होता है ना कि हम जो भी हमारी लाइफ में कंफर्ट्स हैं, लग्जरीज़ हैं, उनको हम एंजॉय कर रहे हैं, हम बड़ा मज़ा कर रहे हैं, बड़ा मस्ती कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा उस तरीके का एक you know luxury को आप एंजॉय करते हुए नहीं दिख रहे हैं। व्हीकल जो लोग ख़रीदना चाहते हैं उनके लिए बहुत कंड्यूसिव 2023 की एनर्जीज़ नहीं रहती हुई दिख रही हैं। जो लोग प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं देखिए उनके लिए भी बहुत कंड्यूसिव 2023 की एनर्जीज़ नहीं रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पे देखिए सिर्फ और सिर्फ हम आपकी बात कर रहे हैं, आपके पार्टनर या आपके फैमिली मेम्बर्स प्रॉपर्टी व्हीकल खरीद सकते हैं, लेकिन आपके नाम पे कहीं 2023 में you know आप नहीं खरीद रहे हैं या फिर नहीं खरीदना चाह रहे हैं या उससे रिलेटेड भी छोटे-मोटे इश्यूज रह रहे हैं।
एंड कहीं देखिए इन सब चीज़ों से रिलेटेड भी एक फ़िक्र रह रही है, आप ज़्यादा सोच रहे हैं, आप चीज़ों को ज़्यादा एनालाइज कर रहे हैं, यानी कि मदर से रिलेटेड, व्हीकल, प्रॉपर्टी से रिलेटेड, घर से रिलेटेड, और कहीं देखिए इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड हो सकता है कि आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं कि एक पॉजिटिव थिंकिंग भी आप करें। और कंपैरिजन का कार्ड अगेन कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आप कंपेयर कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा एनालिसिस कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि कोई चीज़ एंड हो रही है इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड, एक नई बिगनिंग हो रही है और कहीं वो इतनी कंफर्टेबल, कहीं इतनी ज़्यादा <clears throat> you know easy नहीं रहती हुई दिख रही है। और देखिए यहाँ पे मैं ये नहीं कह रही हूँ कि लग्जरी आपकी लाइफ में नहीं होगी या फिर कंफर्ट आपकी लाइफ में नहीं होगा। देखिए most of the times comfort luxury होती है, लेकिन उसको हम इंजॉय करें ना करें बहुत कुछ हमारे ऊपर डिपेंड करता है, या फिर कितनी बारी सब कुछ होते हुए भी हम उसको उस तरीके से नहीं इंजॉय कर पाते हैं। तो इनफैक्ट देखिए ये भी एक एरिया रहेगा जिस पे आपको वर्क करने की ज़रूरत है। थोड़ा सा देखिए यहाँ पर आप माइंड से अगर चीज़ों को ना डील करें या फिर बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को ना एनालाइज करें, या मैं कहूँगी लिटरली आप बहुत ज़्यादा कंपैरिजन ना करें, <clears throat> क्योंकि देखिए कंपैरिजन का कार्ड कुछ इस तरीके की एनर्जीज़ की बात कर रहा है जिसकी वजह से भी जो भी चीज़ें जितनी भी हैं ना हमको और ज़्यादा ख़राब लगनी शुरू हो जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए आप थोड़ा सा ख्याल रखें कि कंपैरिजन अगर आपको बॉदर कर रहा है या फिर और ज़्यादा एक आपको परेशान कर रहा है तो आपने उसको let go करना है। यहाँ पे again you have to make sure that the comparison is bringing happiness, joy and success, क्योंकि कंपैरिजन कंपटीशन हमेशा ही गलत नहीं होता है। जब हम खुद से खुद का कंपैरिजन करते हैं, खुद से ही कम्पीट करते हैं, तो फिर ये एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस लेकर आता है। लेकिन जब हम लोगों के साथ वो भी नेगेटिव सेंस में कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं, तब हम डीमोटिवेट होते हैं, परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल आपने 2023 में थोड़ा सा ज़्यादा रखना है। एंड फिफ्थ हाउस से आता है लव, रोमांस, प्लेजर, स्टडीज़, या फिर जो भी लोग कंसीव करना चाहते हैं उनके लिए भी हम फिफ्थ हाउस देखते हैं। एंड फिफ्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups and the fool. तो देखिए दोनों ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं, तो इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें रहती हैं उनसे रिलेटेड एक खुशी, एक हैप्पीनेस 2023 में रह रही है। और देखिए यहाँ पे स्पेसिफिकली अगर मैं कहूँ आप लव रिलेशनशिप से रिलेटेड देख रहे हैं तो आपके अच्छे रहते हुए दिख रहे हैं। अगर आप सिंगल हैं तो कोई इंसान आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं तो देखिए आपको आपके पार्टनर से काफ़ी एक लव, केयर, अंडरस्टैंडिंग मिलती हुई दिख रही है। वो अपना लव फीलिंग्स आपको एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं या फिर आपकी ऐसी एनर्जीज उनकी तरफ से रह रही हैं और म्यूचुअल रहती हुई दिख रही हैं। एंड ब्रॉडर लेवल के लिए मैं कहूँगी कि इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड अगेन एक हैप्पीनेस है, एक सेटिस्फेक्शन है, एक जॉय है एंड इनफैक्ट आप इन्हीं सब चीज़ों पे फोकस भी करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आप बहुत ज़्यादा प्लानिंग नहीं कर रहे हैं। पास्ट में अगर कुछ इश्यूज़ हुए, कुछ मसले हुए, आप उनको let go करते हुए दिख रहे हैं। फ्यूचर की आप ज़्यादा प्लानिंग नहीं कर रहे हैं। आप करंट you know जो भी आपके रिलेशनशिप्स में हो रहा है, लव लाइफ में हो रहा है, उसी पे ही फोकस करना चाह रहे हैं, उसी को ही इंजॉय करना चाह रहे हैं। तो देखिए इस हिसाब से देखें तो कमिटमेंट या तो आप नहीं देना चाह रहे हैं अपने पार्टनर को, या फिर आपके पार्टनर नहीं देना चाह रहे हैं। कहीं फ्रीडम आपके लिए ज़्यादा अहम रह रही है। और देखिए यहाँ पे मैं आपकी बात ज़्यादा करूँगी वर्गोस, क्योंकि ये आपके कार्ड्स हैं और ये आपकी रीडिंग है। तो यहाँ पे देखिए ज़्यादा आपके लिए दिख रहा है कि आप जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेना चाह रहे हैं। आप कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा प्लान नहीं करना चाह रहे हैं या फ्यूचर के बारे में आप बहुत ज़्यादा नहीं सोच रहे हैं। जो लोग एजुकेशन से रिलेटेड देख रहे हैं या फिर जो लोग पढ़ रहे हैं उनके लिए भी पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट देखिए एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन अगेन रहती हुई दिख रही है। जिस कॉलेज, जिस स्कूल में आप एडमिशन चाह रहे हैं आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और जो लोग कंसीव करना चाह रहे हैं उनके लिए देखिए मैं ये नहीं कहूँगी कि आप कंसीव कर लेंगे क्योंकि वो कार्ड नहीं है, लेकिन इसी से रिलेटेड डेफिनेटली एक हैप्पीनेस, एक जॉय रहती हुई दिख रही है, क्योंकि ये कार्ड प्लेजर का भी होता है। तो देखिए कहीं eating, drinking, merry making, relationship से रिलेटेड एक हैप्पीनेस, एक जॉय ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, या फिर इन चीज़ों को आप ज़्यादा इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। इन चीज़ों से रिलेटेड एक प्लेजर अगेन मैं कहूँगी कि 2023 में आपके लिए वो ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। सिक्स्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of wands and change. तो देखिए बहुत ही क्लियरली चेंज का कार्ड कहता है अगर आप चेंज ऑफ जॉब चाह रहे हैं बहुत टाइम से और नहीं हो रहा है तो 2023 में इसी से रिलेटेड काफ़ी कंड्यूसिव एनर्जीज हैं, यानी कि देखिए चेंज ऑफ जॉब आपका हो जाएगा।
और कहीं देखिए जो भी चेंज होगा वो पॉजिटिव होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड एक एंथुजियाज्म की बात कर रहा है, एक्साइटमेंट की बात कर रहा है, हाई एनर्जी लेवल्स की बात कर रहा है। तो देखिए जॉब से रिलेटेड चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं और बहुत ज़्यादा आप करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं। कोई बोल्ड डिसीजन लेना है, कोई you know courageous decision लेना है, आप लेते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक गो गेटर वाली एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। अगेन जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं चीज़ों को बेटर करने के लिए, आपके गोल को अचीव करने के लिए, वो आप लेते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है। इसी से रिलेटेड अगेन पॉजिटिव चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं, ग्रोथ प्रोग्रेस भी रहती हुई दिख रही है। और देखिए ये कार्ड हेल्थ की भी बात करता है, तो हेल्थ का भी आप बहुत ख्याल रखते हुए दिख रहे हैं। हेल्थ से रिलेटेड भी चीज़ें अच्छी या फिर बढ़िया रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे चेंज का कार्ड है, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि जो भी you know तरीके से आप एक्सरसाइज कर रहे थे, आप थोड़ा सा अपना तरीका बदल रहे हैं, अपना वर्कआउट आप बदल रहे हैं, उसमें कुछ चेंजेस ला रहे हैं। आप you know जिस भी तरीके से अपनी हेल्थ का ख्याल रखते हैं उनमें भी आप चेंजेस ला रहे हैं और कहीं पॉजिटिव चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं। इन्हीं चेंजेस की वजह से अगेन आपकी हेल्थ से रिलेटेड भी एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस हो रही है या फिर पॉजिटिविटी सी रह रही है। एंड देखिए ये कार्ड सर्विस टू अदर्स की भी बात करता है, तो इसके लिए भी एक एक्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। इस डायरेक्शन में भी कहीं आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए अगेन ब्रॉडर लेवल के लिए या तो चेंज ऑफ जॉब हो रहा है या फिर आपकी जॉब में ही इंटरनली कुछ चेंजेस हो रहे हैं जो कि बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आ रहे हैं। और देखिए अगेन ये चेंजेस सबके लिए डिफ़र करेंगे। कुछ के लिए चेंज ऑफ प्लेस, कुछ के लिए चेंज ऑफ टीम, कुछ के लिए चेंज ऑफ प्रोजेक्ट, कुछ के लिए चेंज ऑफ वर्क या फिर किसी भी तरीके के अगेन चेंजेस इस एरिया में रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी ये चेंजेस एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट, एक बहुत मोटिवेशन आपके लिए ओवरऑल के लिए लाते हुए दिख रहे हैं। एंड सेवेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द चैरियट एंड फ्रेंडलीनेस। और देखिए चैरियट का कार्ड बहुत ही क्लियरली एक मूवमेंट, एक शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know अगर कुछ भी इश्यूज, कुछ भी मसले आपके रिलेशनशिप में चल रहे थे तो कहीं आपके पार्टनर इनिशिएटिव ले रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए, या फिर आप इनिशिएटिव्स ले रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए, या फिर उन इश्यूज, उन मसलों को पीछे छोड़ के आप लोग आगे you know बढ़ना चाह रहे हैं, फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं।
एक ग्रोथ इस रिलेशनशिप में या फिर जो भी रिलेशनशिप्स इन जनरल है उसमें रहती हुई दिख रही है। और अगर आप ऑलरेडी मैरिड हैं तो मैरिज से रिलेटेड भी कहीं चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। स्पेशली अगर आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे किसी भी रिलेशनशिप में या रिलेशनशिप से रिलेटेड किसी चीज़ में, तो फिर से मैं कहूँगी एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आ रही है। एंड देखिए फ्रेंडलीनेस का कार्ड बहुत ही क्लियरली एक you know positive growth की बात करता है, या फिर मैं कहूँगी जो भी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं वो कहीं एक टुगेदरनेस की तरफ आगे बढ़ रही हैं, कंपेनियनशिप की तरफ आगे बढ़ रही हैं। और ओवरऑल ही देखिए रिलेशनशिप्स आपका फोकस एरिया रह सकते हैं, रिलेशनशिप्स पे आप एफर्ट इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं और कहीं आपको सक्सेस भी मिलता हुआ दिख रहा है। जो लोग you know शादीशुदा नहीं हैं और उनके मन में चल रहा है कि 2023 में शादी होगी या नहीं होगी, तो आपकी मैरिज से रिलेटेड भी 2023 की एनर्जीज काफ़ी ज़्यादा कंड्यूसिव रहती हुई दिख रही हैं। या तो शादी हो रही है या फिर आपकी लाइफ में कोई आ रहा है जिनसे आपको ऐसे लग रहा है कि हाँ भाई मैरिज हो जाएगी, मैरिज से रिलेटेड बातें चल रही हैं, या फिर इस डायरेक्शन में एक मूवमेंट हो रही है, एक शिफ्ट हो रही है। तो देखिए सेवेंथ हाउस से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी एक मूवमेंट हो रही है। अगर पीछे आप स्टक महसूस कर रहे थे तो आप आगे बढ़ रहे हैं, एक you know आप इसी एरिया पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं और कहीं चीज़ें बेटर हो रही हैं। फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी अगर इश्यूज़ किसी खास इंसान के साथ चल रहे थे या फिर आपके पार्टनर के साथ चल रहे थे या ओवरऑल रिलेशनशिप्स में रह रहे थे, वो कहीं सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं, कहीं you know चीज़ें रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं, रिकन्सिलिएशन रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि सेवेंथ हाउस आपके स्पाउस का होता है, तो जो लोग मैरिड हैं उनके लिए देखिए आपके पार्टनर के लिए भी 2023 अच्छा या फिर ओवरऑल ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। उनके लिए भी ओवरऑल एक सक्सेस, एक विक्ट्री जिस भी चीज़ पे वो फोकस कर रहे थे उससे रिलेटेड रहती हुई दिख रही है। एंड देखिए हमने फिफ्थ हाउस में भी देखा कि कहीं रिलेशनशिप, लव लाइफ से रिलेटेड एक हैप्पीनेस, एक जॉय है। तो कहीं देखिए अगर आप रिलेशनशिप में हैं, यानी कि लव लाइफ है आपकी, यानी कि मेरा कहने का मतलब है कि लव रिलेशनशिप में आप हैं, तो कहीं उसमें भी ग्रोथ, प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है, चीज़ें नेक्स्ट लेवल पर जाती हुई दिख रही हैं। और अगर आप, फिर से मैं कहूँगी, मैरिड हैं तो भी आपके रिलेशनशिप में चीज़ें ठीक-ठाक रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे देखिए हम ओवरऑल एनर्जीज़ की बात कर रहे हैं, छोटे-मोटे जो रोज़मर्रा में आर्ग्यूमेंट्स होते हैं उसकी बात नहीं कर रहे हैं। कहीं you know Virgos कभी आपका कुछ छोटा मोटा आर्ग्यूमेंट हो या आप बोलें कि मैम ने तो कहा था कि बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे ब्रॉडर लेवल के लिए हम देख रहे हैं कि आपके रिलेशनशिप्स अच्छे रहते हुए दिख रहे हैं और जो लोग पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, उनके लिए भी पार्टनर के साथ चीज़ें अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, अंडरस्टैंडिंग बढ़ रही है, एक कंपेनियनशिप, एक टुगेदरनेस रहती हुई दिख रही है। एंड येस देखिए, आ, हो सकता है कि आप अपने पार्टनर के साथ ट्रैवल करें या फिर आपके पार्टनर की 2023 में ज़्यादा ट्रैवल रह रही है, ऐसा भी रह सकता है। एंड एट्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of wands and the dream. और देखिए एट्थ हाउस कहीं एंडिंग बिगनिंग को रिप्रेजेंट करता है और ये कार्ड्स कहीं change of place, change of residence, change of location की ज़्यादा बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अगर आप घर बदलना चाह रहे हैं, नया घर लेना चाह रहे हैं, लोकेशन बदलना चाह रहे हैं, तो इसी से रिलेटेड चेंजेस होते हुए दिख रहे हैं, या मैं कहूँगी एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। और देखिए कहीं फोर्थ हाउस भी रेजिडेंस का होता है और फोर्थ हाउस में भी मैंने आपको कहा था कि कहीं घर से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके की एंडिंग बिगनिंग रह रही है। पेपर वर्क कोई था या फिर लोन लिया था या फिर देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, मैं कह रही हूँ ये जनरल रीडिंग होती है, सबके लिए डिफर करेगा। ब्रॉडली स्पीकिंग इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग हमने फोर्थ हाउस में देखी थी और यहाँ पे एट्थ हाउस एंडिंग बिगनिंग की बात करता है। और यहाँ पर भी देखिए घर या फिर लोकेशन या फिर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। क्योंकि फोर ऑफ वॉन्ड्स के नीचे द ड्रीम का कार्ड है, तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि जो एक ड्रीम हाउस आप you know visualise कर रहे थे, आप चाह रहे थे, आप सोच रहे थे, या तो आपको मिल रहा है या फिर उसी से रिलेटेड एक पॉजिटिव तरीके से चीज़ें होती हुई दिख रही हैं, उसी से रिलेटेड कहीं you know चीज़ें होती हुई अगेन मैं कहूँगी दिख रही हैं। एंड कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी लोकेशन अगर आप चेंज करना चाह रहे थे, जगह आप बदलना चाह रहे थे, तो वो भी होता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे चेंज ऑफ ऑफिस भी रह सकता है, चेंज ऑफ जॉब भी रह सकता है। और यहाँ पर सिक्स्थ हाउस में भी हमने चेंज का कार्ड देखा था। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक एंडिंग बिगनिंग या चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड टुगेदरनेस की भी बात करता है, कंपेनियनशिप की भी बात करता है, तो इसी से रिलेटेड भी एक एंडिंग बिगनिंग होती हुई दिख रही है। और ये कार्ड शादी की भी बात करता है, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आपकी सिंगल वाली ज़िंदगी एंड हो रही है, आपकी लाइफ में कोई आ रहा है, आप रिलेशनशिप में जा रहे हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन वो एक फ़ेज़ आपकी लाइफ का एंड हो रहा है और एक टुगेदरनेस वाला फेज़ शुरू हो रहा है।
और इस हिसाब से देखिए जो लोग मैरिज चाह रहे हैं उनके लिए भी देखिए अगेन कोई आता हुआ दिख रहा है या फिर मैरिज होती हुई दिख रही है। तो इन सब चीज़ों से रिलेटेड एंडिंग बिगनिंग रह रही है। और देखिए सेवेंथ हाउस शादी का होता है, उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे फ्रेंडलीनेस का कार्ड है। तो सारे ही कार्ड्स आप देख पा रहे हैं कितनी ब्यूटीफुली एक दूसरे की एनर्जीज़ को कंफर्म कर रहे हैं, एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी इस तरीके की एंडिंग बिगनिंग्स रहती हुई दिख रही हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। तो ये एंडिंग बिगनिंग कहीं पॉजिटिव एनर्जीज, पॉजिटिव चीज़ें लाती हुई दिख रही हैं। या फिर यहाँ पे ड्रीम का कार्ड कहता है जो भी चीज़ आप चाह रहे थे, जिस भी चीज़ को लेकर आप एक ख्वाब देख रहे थे, बहुत ज़्यादा आप विश कर रहे थे, कहीं वही चीज़ें आती हुई दिख रही हैं। या मैं कहूँगी उन्हीं चीज़ों को आप पाते हुए दिख रहे हैं, उन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक नई बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। और फिर से देखिए जो भी एंडिंग बिगनिंग हो रही है वो बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही है। वो कहीं एक कंपेनियनशिप लाती हुई दिख रही है, टुगेदरनेस लाती हुई दिख रही है, change of place, change of residence, change of location या किसी भी तरीके के पॉजिटिव चेंजेस लाती हुई दिख रही है, जिसकी वजह से एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट भी 2023 में ओवरऑल ब्रॉडर लेवल के लिए रहता हुआ दिख रहा है। एंड नाइन्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of swords and healing. और देखिए ये कार्ड कहीं एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज की बात करता है, ये कार्ड कहीं you know upfront होके चीज़ों को नहीं डील करने की बात करता है। और इस घर से स्पिरिचुअलिटी हम देखते हैं या फिर इस घर से हम लॉन्ग ट्रैवल्स देखते हैं, हायर एजुकेशन देखते हैं। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आपको ये फीलिंग हो सकती है कि चीज़ें आपके साथ फेयर नहीं हो रही हैं, जो आप डिज़र्व करते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि आप लॉन्ग ट्रैवल कर रहे हैं और आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा नहीं रह रहा है। आपको अगेन मैं कहूँगी ऐसा लग सकता है कि चीज़ें आपके साथ फेयर नहीं हो रही हैं, जो आप डिज़र्व कर रहे हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लॉन्ग ट्रैवल करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं और इस वजह से आप थोड़ा सा you know परेशान हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप लॉन्ग ट्रैवल ही अवॉइड करना चाह रहे हैं, आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है और आपको लग रहा है कि भाई अभी इस टाइम मैं नहीं कर सकता हूँ, नहीं कर सकती हूँ। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड अगेन एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज रह रही हैं। आप इन चीज़ों को अवॉइड करते हुए दिख रहे हैं, इग्नोर करते हुए दिख रहे हैं।
बचते बचाते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी ये कार्ड हायर एजुकेशन की भी बात करता है, तो जो लोग हायर एजुकेशन चाह रहे हैं, फर्दर पढ़ाई करना चाह रहे हैं, उनके लिए भी कहीं 2023 की एनर्जीज़ बहुत कंड्यूसिव नहीं रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए स्पिरिचुअलिटी में भी आप इतना ज़्यादा अपने आप को इन्वॉल्व करते हुए नहीं दिख रहे हैं, या फिर रिलीजियस एक्टिविटीज़ में आप पार्टिसिपेट नहीं इतना ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं। जो लोग किसी पिलग्रिमेज या फिर किसी you know spiritual जगह को विजिट करना चाह रहे हैं, उनके लिए भी कहीं 2023 की एनर्जीज इतनी कंड्यूसिव नहीं रहती हुई दिख रही हैं। एंड डीपर लेवल के लिए हीलिंग का कार्ड कहता है कि you know इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड पीछे अगर कुछ भी चीज़ें आपको हर्ट करी, परेशान करी, तो वो 2023 में आप उनको पहले हील करना चाह रहे हैं, या फिर देखिए आप उनको अवॉइड करके, इग्नोर करके कहीं किसी लेवल पे अपनी हीलिंग कर रहे हैं। और कुछ वर्गोस को लिटरली ऐसा भी लग सकता है कि भाई लक इतना फेवर नहीं कर रहा है, कहीं डेस्टिनी इतना साथ नहीं दे रही है। और ओवरऑल के लिए अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ग्रेट you know इस घर से रिलेटेड जो भी चीज़ें आ रही हैं वो रहती हुई नहीं दिख रही हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि यही चीज़ें कहीं you know आपके साथ फेयर नहीं हो रही हैं, या फिर किसी लेवल पे एक इनजस्टिस हो रहा है, आप बेटर डिज़र्व करते थे, कहीं वो नहीं मिल रहा है। देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है, तो सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस रह सकती हैं, सबके लिए डिफरेंट सर्कमस्टांसेस रह सकते हैं। ब्रॉडर लेवल पे ये कार्ड लॉन्ग ट्रैवल की बात करता है, स्पिरिचुअलिटी की बात करता है, कहीं हायर स्टडीज़ की बात करता है। तो स्पिरिचुअल ग्रोथ अगेन उस हिसाब से नहीं होती हुई दिख रही है, या फिर आप खुद को इन्वॉल्व ही नहीं कर रहे हैं, आप कहीं एस्केप कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको अभी बता ही दिया कि लॉन्ग ट्रैवल या तो कर रहे हैं, एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है। और यहाँ पे देखिए ये कार्ड ये भी कहता है कि आप लॉन्ग ट्रैवल कर रहे हैं और कोई चीज़ आपकी चोरी हो गई या फिर किसी ने आपसे चीटिंग करी, तो जब आप लॉन्ग ट्रैवल कर रहे हैं तो इन चीज़ों का आपने बहुत ख्याल रखना है। देखिए टैरो एस्ट्रोलॉजी गाइडेंस के लिए होते हैं, तो आपने परेशान नहीं होना है, आपने सिर्फ ये सोचना है उफ ओके, आपने सिर्फ ये सोचना है okay, you know you need to be little cautious while you know travelling, या फिर जब आप लॉन्ग ट्रैवल कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है अगेन जैसे कि मैंने बता ही दिया आपको कि आप अवॉइड कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं लेकिन पासपोर्ट, वीज़ा या फिर इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज चल रहे हैं। तो देखिए फिर से इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज मसले हैं, सबके लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे। टेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of wands and politics. और देखिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड स्पीड की बात करता है, ग्रोथ की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, चेंजेस की बात करता है। और देखिए सिक्स्थ हाउस में भी जॉब के लिए हमने चेंज देखा और यहाँ पे प्रोफेशनल फ्रंट में भी ये कार्ड कहीं चेंज की बात करता है। तो प्रोफेशनल फ्रंट में अगेन मैं कहूँगी चेंजेस आ रहे हैं और ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो एक ग्रोथ रहती हुई दिख रही है, एक प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है और चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं या फिर आप बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं पॉलिटिक्स का कार्ड कहता है कि हो सकता है जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स कहीं बहुत ग्रेट नहीं रह रहे हैं। तो यहाँ पे भी देखिए मैं कहूँगी कि थोड़ा सा वर्गोज आप लोग कॉशियस रहें, ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पे ना करें, ब्लाइंड फेथ किसी पे ना करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप ट्रस्ट ना करें, देखिए ट्रस्ट अगर हम नहीं करेंगे तो फिर हमारे लिए बहुत ओवरऑल के लिए मुश्किल हो जाएगी। लेकिन कभी-कभी होता है ना, हमें समझ में आ रहा होता है कि सामने वाले की इंटेंशंस हमारे लिए ठीक नहीं है, उनके मोटिव हमारे लिए ठीक नहीं है, फिर भी you know हम उस चीज़ के ऊपर इतनी अटेंशन नहीं देते हैं, फिर भी हम उन पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ ये कह रही हूँ कि जहाँ आपको थोड़ी सी भी चीज़ें सस्पिशियस लगें या फिर आपको एक कंप्लीट ट्रस्ट नहीं आ रहा है, वहाँ पे आपने अलर्ट होना है, अवेयर होना है और कॉशियस होना है। फिर से देखिए ग्रोथ होती हुई दिख रही है, एक प्रोग्रेस आती हुई दिख रही है, लेकिन पॉलिटिक्स का कार्ड अगेन कहता है या तो लोगों के इंटेंशंस मोटिव्स ठीक नहीं है, वो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, वो आपके साथ डिप्लोमेटिकली चल रहे हैं, या फिर हो सकता है कि वर्गोज आप थोड़ा सा क्लेवरली चीज़ों को करना चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई बिल्कुल सिंप्लिसिटी से, बिल्कुल सादगी से काम बनते नहीं हैं, थोड़ा सा स्मार्टली चीज़ों को डील करें, थोड़ा सा मैनिपुलेटिव हो जाएं। तो देखिए अगर ऐसा आप सोच रहे हैं इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि इन द प्रोसेस आपके इंटेंशंस, आपके मोटिव्स सबके लिए ठीक रहें, क्योंकि देखिए प्रॉब्लम तब होती है जब हमारा इंटेंशन, हमारा मोटिव गलत होता है। ये दुनिया है, ज़िंदगी है, थोड़ा थोड़ा कभी कभी मैनिपुलेटिव होना पड़ता है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी ख्याल रखें आपके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हैं। और देखिए अपने प्रोफेशन से रिलेटेड आप भी वर्गोज ट्रैवल करते हुए दिख रहे हैं। मैंने क्यों बोला आप भी, क्योंकि आपके पार्टनर के लिए भी ट्रैवल रह रहा है, क्योंकि यहाँ पे सेवेंथ हाउस जो कि स्पाउस का घर होता है उसके लिए चैरियट का कार्ड है। एंड येस देखिए एक और चीज़ मुझे ख्याल आई, आपके स्पाउस अगर व्हीकल खरीदना चाहते हैं तो वो 2023 में व्हीकल खरीद सकते हैं या फिर खरीद रहे हैं। एंड फिर से देखिए आप ट्रैवल करते हुए दिख रहे हैं, बहुत स्पीड से चीज़ें आगे जा रही हैं, नेक्स्ट लेवल पे जा रहे हैं। कोई अगर आपके काम पेंडिंग थे, कंप्लीट नहीं हो रहे थे, आप उनको कंप्लीट करना चाह रहे थे, वो भी कंप्लीट होते हुए दिख रहे हैं। जो चीज़ें अगेन इनकम्प्लीट थी वो कंप्लीट होते हुए दिख रहे हैं, क्लोजर चीज़ों का होता हुआ दिख रहा है। तो देखिए टेंथ हाउस के लिए ओवरऑल अगर हम देखें तो मिक्स सी एनर्जीज हैं, जहां एक तरफ बहुत एक ग्रोथ, स्पीड, मूवमेंट, शिफ्ट आता हुआ दिख रहा है, चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं, वहीं पे कार्ड्स आपको थोड़ा सा कॉशियस, थोड़ा सा अलर्ट भी रहने के लिए कह रहे हैं। इलेवेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of swords and past lives. और देखिए इलेवेंथ हाउस से गेन हम देखते हैं, इसको हम लाभ स्थान कहते हैं एस्ट्रोलॉजी में। इलेवेंथ हाउस से सोशल सर्कल भी देखते हैं, आपके फ्रेंड्स भी देखते हैं। और यहाँ पर देखिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड किसी लेवल पे किसी तरीके की एक डिटैचमेंट की बात करता है और थोड़ा सा माइंड से लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। पास्ट लाइफ का कार्ड कहीं इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी रहने की बात करता है। तो देखिए फिर से फ्रेंड्स से रिलेटेड एक फियर, एक इनसिक्योरिटी रह सकती है और कहीं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन आप कर रहे हैं या वो आपसे कर रहे हैं, या ओवरऑल मैं कहूँगी कि जो भी आपके फ्रेंड्स हैं या कोई ख़ास फ्रेंड है, बहुत ज़्यादा एक अटैचमेंट सी उनकी तरफ से या फिर आपकी तरफ से नहीं रहती हुई दिख रही है। कहीं कुछ चैलेंजेस आ रहे हैं, कुछ इश्यूज आ रहे हैं, लेकिन वर्गोज़ या तो आप बहुत क्लैरिटी रखते हुए चीज़ों को डील कर रहे हैं, अपफ्रंट होकर डील कर रहे हैं। अगर फाइट करने की ज़रूरत है तो एक फाइटिंग स्पिरिट भी अपने रिलेशनशिप्स के लिए या फिर सोशल सर्कल के लिए करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए इनफैक्ट ये कार्ड कहता है चैलेंजेस रह रहे हैं, लेकिन एक फाइटिंग स्पिरिट आप या आपके फ्रेंड्स या फिर सोशल सर्कल में जो लोग हैं वो करते हुए दिख रहे हैं। विक्ट्री भी मिलती हुई दिख रही है, सक्सेस भी मिलती हुई दिख रही है, लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए एक फियर, एक इनसिक्योरिटी, एक कंफ्यूजन भी साथ ही साथ रह रही है। और जैसे कि मैंने आपको बताया ये लाभ स्थान होता है, तो सेम you know gains जो भी आपकी लाइफ में हैं या फिर लाभ हैं, उनसे रिलेटेड चीज़ें बहुत आसान नहीं रहती हुई दिख रही हैं। अगेन देखिए चैलेंजेस हैं, लेकिन आप वर्गोज बहुत ज़्यादा you know clarity रखते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट देखिए डीपर लेवल के लिए जो फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, कन्फ्यूजन है, आप उनको अपफ्रंट होके डील कर रहे हैं, उनको क्लियर करते हुए दिख रहे हैं और उनको बहुत ज़्यादा बोल्डली, बहुत ज़्यादा एक लॉजिकल अप्रोच रखते हुए डील करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं आपको इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड सक्सेस भी रहती हुई दिख रही है। इस हिसाब से देखिए या तो आप सोशलाइज कर रहे हैं लेकिन बहुत you know लोगों से अटैच नहीं हो रहे हैं, आप माइंड से ज़्यादा चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर आप थोड़ा सा अपना सोशल सर्कल कम कर रहे हैं, रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं और अगेन मैं कहूँगी कि एक क्लैरिटी आप ब्रॉडर लेवल पे ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत इमोशनल फ्रेंड्स को लेकर या सोशल सर्कल को लेकर नहीं होते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल के लिए एक लॉजिकल अप्रोच रहती हुई दिख रही है, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक डिटैचमेंट भी लाना चाह रहे हैं या फिर लाते हुए दिख रहे हैं। हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of cups and aloneness. और देखिए ये दोनों कार्ड्स कहीं एक मिक्स एनर्जीज़ की बात करते हैं, जहां पेज ऑफ कप्स का कार्ड किसी लेवल पे किसी तरीके की एक हैप्पीनेस की बात करता है, या मैं कहूँगी बहुत ग्रेट हैप्पीनेस नहीं लेकिन थोड़ी थोड़ी हैप्पीनेस, थोड़ी थोड़ी जॉय की बात करता है। वहीं अलोननेस का कार्ड एक मिसिंग फीलिंग भी रहने की बात करता है। और इस घर से फॉरेन कंट्री से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं वो हम देखते हैं, कहीं खर्चा हम देखते हैं और कहीं जो भी सबकॉन्शियस लेवल पे फियर्स हैं उनको हम देखते हैं। तो देखिए कहीं मैं कहूँगी कि जो भी फियर्स हैं, जो भी इनसिक्योरिटीज़ हैं, आप उनको बहुत विजडम के साथ, बहुत समझदारी के साथ डील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आप किसी से गाइडेंस ले रहे हैं, एडवाइस ले रहे हैं, काउंसलिंग ले रहे हैं, अपने फियर्स को, अपनी इनसिक्योरिटी से आप कैसे ओवरकम करें, कैसे डील करें। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा इन्हीं चीज़ों से डिस्टेंस कर रहे हैं या फिर इन्हीं चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा विजडम अप्लाई कर रहे हैं, बहुत समझदारी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप एस्केप नहीं कर रहे हैं, आप भाग नहीं रहे हैं। आप अगेन मैं कहूँगी और ज़्यादा इन्हीं चीज़ों को लेकर एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रह रहे हैं कि कैसे आपने इनको ओवरकम करना है। और यहीं पे देखिए फर्स्ट हाउस के लिए हम आपके कार्ड्स को देखें तो कहीं ये कार्ड्स भी एक होप जागने की बात करते थे या होपफुल होने की बात करते थे, एक पॉजिटिविटी आने की बात करते थे। और देखिए यहाँ पे ट्वेल्थ हाउस में जो भी फियर्स, जो भी इनसिक्योरिटीज़ you know होती हैं, उनको ये कार्ड कहता है कि आप समझदारी के साथ डील कर रहे हैं। तो ये कार्ड्स भी आपस में कनेक्ट कर रहे हैं। और देखिए क्योंकि पेजेस टारो में बच्चे होते हैं, बच्चों को रिप्रेजेंट करते हैं, तो हो सकता है कि you know आप अपने बच्चे पर खर्चा कर रहे हैं या फिर you know आपको थोड़ी एक खुशी खर्चे से मिल रही है, या मैं कह सकती हूँ कि जो भी खर्चा कर रहे हैं वो एक हैप्पीनेस, जॉय लेकर आ रही है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं कर रहे हैं। और हमने सेकेंड हाउस में देखा भी था कि 2023 में आपने थोड़ा हिसाब से खर्चे करने हैं, आपने मनी को, फाइनेंसेस को बहुत अच्छे से मैनेज करना है, क्योंकि देखिए ये एरिया बहुत ग्रेट या फिर बहुत इसमें प्रोग्रेस, ग्रोथ 2023 में नहीं होती हुई दिख रही है। तो यहाँ पे खर्चे का कार्ड भी कहीं इसी एनर्जी से कनेक्ट होता हुआ दिख रहा है कि खर्चे से रिलेटेड एक मिसिंग फीलिंग रह रही है, या तो आप उतना खर्चा नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आप अवॉइड कर रहे हैं, या आप थोड़ा-थोड़ा कर रहे हैं, लेकिन जो भी आप खर्चा कर रहे हैं एक हैप्पीनेस लेकर आ रहा है। मैं कहूँगी कि फजूल चीज़ों पे, गलत चीज़ों पे आप खर्चा नहीं कर रहे हैं, या फिर आपका खर्चा नहीं हो रहा है। बच्चे पे आप खर्चा कर सकते हैं। और देखिए कहीं फॉरेन कंट्री से रिलेटेड भी कोई बच्चा आपको हेल्प कर रहा है, कोई बच्चा आपको सपोर्ट कर रहा है, या लिटरली कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बच्चा आपको गाइड कर रहा है, आपको काउंसिल कर रहा है, आपको एक रास्ता दिखा रहा है फॉरेन कंट्री से रिलेटेड जो भी आप चाह रहे हैं। यहाँ पे कुछ के लिए आपका प्रोफेशन हो सकता है, कुछ के लिए सिंपली आप ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ के लिए कोई रहते हैं उनसे आप मिलना चाह रहे हैं, कनेक्ट करना चाह रहे हैं। तो देखिए जो भी तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए फॉरेन कंट्री से रिलेटेड डिफरेंट चीज़ें रह सकती हैं। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए फॉरेन कंट्री से रिलेटेड या तो कोई बच्चा आपको गाइड कर रहा है, आपको एडवाइस दे रहा है, या फिर आप किसी से एडवाइस गाइडेंस ले रहे हैं, या खर्चों से रिलेटेड आप गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं, या खर्चे बहुत सोच समझ के चल रहे हैं, कहीं रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, इन्हीं से रिलेटेड एक सोच आपके माइंड में रह रही है। और डर, इनसिक्योरिटीज़ को आप समझदारी के साथ डील कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी खर्चा अच्छी चीज़ों पे आप कर रहे हैं, थोड़ा-थोड़ा कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड छोटी-छोटी एक हैप्पीनेस जॉय रह रही है। और कहीं देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि आप you know sentimental हो रहे हैं, इमोशनल हो रहे हैं इन्हीं चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा। एंड ये हो गए आपके 12 हाउसेस। ब्रॉडर लेवल के लिए देखें वर्गोस तो एक you know जो एरियाज़ अच्छा अच्छे रहेंगे 2023 में, या फिर जिनसे रिलेटेड एक हैप्पीनेस जॉय रह रही है, वो आपकी लव लाइफ है, एजुकेशन है और रिलेशनशिप्स जिनको आप एंजॉय कर रहे हैं। सेवेंथ हाउस जैसे कि पार्टनरशिप्स, शादी या फिर रिलेशनशिप्स आते हैं, वो भी अच्छा रह रहा है। और चेंजेस भी कहीं इन्हीं एरियाज़ में आते हुए दिख रहे हैं, यानी कि पर्सनल फ्रंट में आते हुए दिख रहे हैं। नहीं, यहाँ पर पर्सनल प्रोफेशनल दोनों ही एरियाज़ में चेंजेस 2023 लाता हुआ दिख रहा है। और ये चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। जो एरियाज़ जिन पे काम करने की ज़रूरत है वो है फाइनेंसेस, मनी एंड स्पिरिचुअलिटी में थोड़ा सा इन्वॉल्व होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा रिलीजियस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होने की ज़रूरत है, लॉन्ग ट्रैवल से रिलेटेड इश्यूज़ हैं। एंड येस देखिए फिर से मैं यहाँ पर बोल दूँ कि एक चीटिंग रह रही है लॉन्ग ट्रैवल से रिलेटेड, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड, हायर स्टडीज से रिलेटेड और आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ से रिलेटेड। तो फिर से मैं कहूँगी आपने डरना नहीं, घबराना नहीं, सिर्फ आपने इन चीज़ों को लेकर कॉशियस रहना है, आपने थोड़ा सा अटेंटिव, थोड़ा सा अलर्ट रहना है ताकि इन चीज़ों को आप अवॉइड कर सकें। यही टैरो और एस्ट्रोलॉजी का काम होता है और इसी इंटेंशन से आपने ये रीडिंग देखनी भी है। एंड मदर की हेल्थ का ध्यान रखना है एंड कैसे आप और ज़्यादा एक पीस, सुकून अपने लिए ला पाएँ, उस पर आपने फोकस करना है। और अब गाइडेंस देख लेते हैं। तो देखिए गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ग्रेट पावर। ये कार्ड कहता है strength of character, authority, self confidence, leadership and influence. तो देखिए हम सब के अंदर बहुत ज़बरदस्त एक पावर होती है, बहुत ज़बरदस्त एक पोटेंशियल होती है। And most of the times जब भी, भी हम किसी चीज़ को लेकर परेशान होते हैं, हम इस अपनी स्ट्रेंथ को अवॉइड कर रहे होते हैं या फिर हम भूल रहे होते हैं कि हमारे अंदर कितनी पावर है, हम जो चाहें उसको अचीव कर सकते हैं। तो यहाँ पे ग्रेट पावर का कार्ड आपको सिर्फ ये कह रहा है कि आपने 2023 में हर दम इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि कुछ भी अगर आता है एक्सटर्नल लेवल पे चीज़, आपके अंदर उससे भी ज़्यादा पावर है उससे डील करने के लिए और आप जो चाहें उसको अचीव कर सकते हैं अगर आप will power रखते हैं, डिटर्मिनेशन रखते हैं। देखिए पता हम सब लोगों को है, लेकिन जब सिचुएशन आती है हम भूल जाते हैं और उस टाइम हम उस स्ट्रेंथ को, उस अपनी you know power को नहीं यूटिलाइज़ कर पाते हैं और बाद में हमें लगता है यार इतनी भी बड़ी नहीं थी चीज़ जितना हम उस टाइम पे घबरा गए, ये तो हम कर सकते थे, ये तो बहुत आसान था। ये बाद में जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं ना तब हमें दिखता है या तब हमें समझ में आता है। जब सिचुएशन आती है तो ना तो हम देख पाते हैं, ना समझ पाते हैं, ना सुन पाते हैं चीज़ों को उस तरीके से। तो इस चीज़ का आपने हर मोड़ पे, हर कदम पे ख्याल रखना है एंड स्पेशली जब कोई भी सिचुएशन आती है, क्योंकि देखिए ये ज़िंदगी है, हरदम ही चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं होती हैं, हरदम ही चीज़ें बहुत ग्रेट ग्रेट बढ़िया बढ़िया नहीं रहती हैं। एंड कीपिंग स्टिल का कार्ड कहता है meditation, self renewal, detachment, self acceptance, serenity. तो देखिए ये मैंने आपको कहा ही कि कैसे आप पीस ऑफ माइंड अपने लिए लेकर आएँ, उसके ऊपर आप ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि देखिए फोर्थ हाउस में हमने देखा कि जो भी कंफर्ट्स हैं आप उनको इतना एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं और कहीं देखिए एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड तो आ रहा है या फिर पॉजिटिविटी तो आ रही है, लेकिन उतना एक सुकून माइंड में हो सकता है ना रहे। तो इसको आप ठीक कर सकते हैं कॉन्शियस एफर्ट, कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ। तो इस चीज़ पे 2023 में ज़रूर आप वर्क करें, थोड़ी सी मेडिटेशन करें, थोड़ा सा जिस भी गॉड को आप मानते हैं उनसे रिलेटेड जो भी you know आप करते हैं वो आप ज़रूर करें। इससे रिलेटेड ज़रूर एक रूटीन आप 2023 में बनाएं। स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में ज़रूर you know आप पार्टिसिपेट करें, क्योंकि देखिए एक मेंटल इमोशनल स्ट्रेंथ हमें स्पिरिचुअल चीज़ों में इन्वॉल्व होकर ही मिलती है, रिलीजियस चीज़ों में इन्वॉल्व होकर ही मिलती है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। बिफोर कंप्लीशन का कार्ड कहता है be extra cautious, uncertainty. And देखिए ये कार्ड यही कह रहा है कि जो भी चीज़ें इनकम्प्लीट हैं पहले उनको कंप्लीट करें फिर आगे बढ़ें। कितनी बारी होता है ना, पुराना कुछ कंप्लीट हुआ नहीं, नया हमने शुरू कर दिया, या पुरानी चीज़ें हील नहीं हुई और हमने you know आगे के बारे में सोचना शुरू कर दिया। तो बिफोर कंप्लीशन का कार्ड अगेन यही कह रहा है कि जो भी इनकम्प्लीट टास्क हैं पहले उनको कंप्लीट करें फिर आगे बढ़ें, नहीं तो थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं। एंड बी एक्स्ट्रा कॉशियस, कुछ चीज़ों को लेकर आपने बहुत कॉशियस रहना है। और देखिए मैंने आपको अभी अभी बताया कि नाइन्थ हाउस टेंथ हाउस से रिलेटेड जो भी चीज़ें आ रही हैं उनसे रिलेटेड आपने कॉशियस रहना है। और कहीं गाइडेंस का कार्ड भी आपको वही मैसेज दे रहा है। नाइन्थ हाउस से मैंने आपको बता दिया लॉन्ग ट्रैवल आती है, स्पिरिचुअलिटी आती है, हायर स्टडीज़ आती हैं। टेंथ हाउस से आपका प्रोफेशनल फ्रंट आता है, आपका कर्मा आता है या फिर आपका कर्म आता है। तो अपने कर्म को जो भी आप कर रहे हैं उसको लेकर भी आप कॉशियस रहें कि you know कभी-कभी जाने अनजाने में भी हम किसी को हर्ट कर देते हैं जहाँ पे हमारी इंटेंशन नहीं होती है। तो थोड़ा सा इन्हीं चीज़ों का आप ख्याल 2023 में रखें। एंड फोकस एरियाज देख लेते हैं। तो देखिए फोकस एरियाज आपके लिए हैं यहाँ पे रूट पावर जेमिनी। ये कार्ड कहता है your root power manifest in the ability to adjust the style of communication to any fluctuating circumstance. As long as you improvise and wield your intelligence you will achieve your aspirations. तो देखिए किस तरीके से हम लोगों से कम्युनिकेट करते हैं, यकीन मानिए बहुत कुछ इस पे डिपेंड करता है, या फिर ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है सक्सेस का। क्योंकि देखिए कभी-कभी हमारा काम बनते बनते सिर्फ इसलिए रह जाता है कि हमने अच्छे से कम्युनिकेट नहीं किया या हमारा कम्युनिकेशन रफ हो गया, रैश हो गया। हालांकि देखिए आप लोगों के लिए बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं कि किस तरीके से आप ओवरऑल कम्युनिकेट कर रहे हैं और प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आप ज़्यादा चीज़ों को कम्युनिकेट करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन यहाँ पे रूट पावर का कार्ड कह रहा है, या तो अगेन मैं कहूँगी इसी चीज़ को कंफर्म कर रहा है कि आपका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा रह रहा है, आप you know कैसे लोगों से कम्युनिकेट कर रहे हैं इस पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। जिनका वे ऑफ कम्युनिकेशन या you know उनको लगता है कि वो इतने अच्छे से नहीं कम्युनिकेट कर पाते हैं, वो लिटरली हो सकता है कि इस पे वर्क कर रहे हैं, इसको बेटर कर रहे हैं।
और कुछ के लिए ये कार्ड मैसेज दे रहा है कि इसको आपने एनहेंस करना है, इसको आपने और बेटर करना है अपनी लाइफ में सक्सेस पाने के लिए, या फिर जो भी चीज़ आप अचीव करना चाहते हैं उसको पाने के लिए। यानी कि कम्युनिकेशन एक you know ज़रिया रहेगा आपके गोल, आपके मकसद को अचीव करने के लिए। इसको आप बेटर कर लेंगे तो वो चीज़ें पाना आसान हो जाएगा। एंड सेकेंड is मैं मरकुरी Virgo पढ़ती हूँ। ये कार्ड कहता है trust, analytical, kindness, hard working, practicality, be practical as well as generous in your ideals, keep your eyes on the stars but remember to keep your feet on the ground. तो देखिए, मैं बहुत स्ट्रांगली वर्गोज बिलीव करती हूँ कि जितना ज़्यादा इंसान ग्राउंडेड होता है ना, जितना ज़्यादा किसी भी चीज़ की जड़ें, रूट्स स्ट्रांग होती हैं ना, उतना वो ऊंचाइयाँ हासिल करता है। आप पेड़ को ही देख लेना, जितना उसकी रूट्स ज़मीन के अंदर हैं उतनी उसकी ग्रोथ होती है। अगर उसकी रूट्स ज़मीन के अंदर नहीं है तो वो थोड़े दिन में मुरझा जाएगा, मर जाएगा। तो इसी तरीके से देखिए, अगर हमें बहुत ऊंचाइयाँ अपनी लाइफ में चाहिए तो फिर उसके लिए ग्राउंडेड होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए, आपके लिए कहीं एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच दिख ही रही है और यहाँ पे कार्ड्स आपको और ज़्यादा बोल रहे हैं कि प्रैक्टिकलिटी या रियलिटी से आपने टच नहीं खोना है, इसका आपने ज़रूर ख्याल रखना है। और वैसे भी वर्गोज आप लोग बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होते हैं, तो थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड यस, देखिए यहाँ पर मरकुरी एंड Virgo जेमिनी, ये एक्चुअली you know आपके जो रूलिंग प्लैनेट हैं उन्हीं के साइंस हैं। आपका तो है ही है Virgo, तो आपके लिए Virgo आया है। एंड जेमिनी भी मरकुरी की राशि होती है और मरकुरी कहीं देखिए इंटेलिजेंस के कारका होते हैं, बुद्धि, इनको हम हिंदी में कहते हैं बुध ग्रह, और बुध ग्रह से बुद्धि। तो बहुत विजडम से आप ओवरऑल चीज़ों को डील करें, लॉजिकली ज़्यादा चीज़ों को डील करें, ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल ना हो। देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इमोशनल ना हो, अगर हम इमोशनल नहीं होंगे तो फिर जो हमारा एक you know human beings हैं हम वो ही हम नहीं रह पाएंगे। But over emotional, over sentimental 2023 में किसी भी चीज़ के लिए ना हो। एक you know wisdom से हर चीज़ को डील करें और लॉजिकली हर चीज़ को डील करें। एंड थर्ड कार्ड आप लोगों के लिए है प्लूटो स्कॉर्पियो, और ये कार्ड कहता है the only thing that will make you happy is being happy with who you are and not who people think you are. तो देखिए, मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना, हम लोगों के बारे में ज़्यादा सोचते हैं और लोगों के हिसाब से हम अपने आप को मोल्ड करते हैं या फिर उनके हिसाब से हम चलते हैं, अपनी जो भी विशेज़ होती हैं, डिज़ायर्स होती हैं, उनको कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, उनको कहीं इग्नोर करते हैं। तो यहाँ पे ये कार्ड बहुत क्लियर मैसेज दे रहा है कि आप लोगों के बारे में सोचें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन द प्रोसेस खुद को ना इग्नोर करें, खुद के ऊपर उतना ही फोकस करें, अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स को भी उतनी ही प्रायोरिटी आप दें। एंड अब आपके लिए वर्गोस ब्लेसिंग्स देख लेते हैं। तो ब्लेसिंग्स के लिए आप लोगों के लिए सबसे पहला कार्ड है एमरल्ड, और ये कार्ड कहीं हीलिंग की बात करता है, फर्टिलिटी की बात करता है, कहीं देखिए पीस की बात करता है, स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप की बात करता है, फ्री फ्लोइंग लव की बात करता है, मैच्योर लव की बात करता है। और देखिए आपके कार्ड्स भी कहीं रिलेशनशिप्स के बेटर होने की या फिर और एरियाज से रिलेशनशिप बेटर 2023 में रहने की बात करते हैं। और कहीं देखिए ब्लेसिंग का कार्ड भी इसी चीज़ की बात कर रहा है। तो कैसे आप देख पा रहे हैं कि कार्ड्स आपस में कनेक्टेड हैं? मैंने आपके सामने कार्ड्स निकाले हैं और किस तरीके से देखिए जो आपके हॉरोस्कोप स्प्रेड के कार्ड्स कह रहे हैं वही कहीं ब्लेसिंग का कार्ड भी आपको मैसेज दे रहा है या फिर आपको बता रहा है। तो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप 2023 में आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, या फिर जो रिलेशनशिप्स हैं वो और स्ट्रॉन्ग होते हुए दिख रहे हैं, उनमें ग्रोथ आती हुई दिख रही है, मैच्योरिटी लव में आती हुई दिख रही है या रिलेशनशिप्स मैच्योर होते हुए दिख रहे हैं। हार्ट चक्रा का कार्ड कहता है कि आप दिल से ज़्यादा चीज़ों को डील कर रहे हैं। हालांकि अभी मैंने आपको बताया कि आपने हार्ट और माइंड का एक बैलेंस ज़रूर रखना है। एंड फर्टिलिटी, जो भी चीज़ आप इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड चाह रहे हैं उससे रिलेटेड सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस कंड्यूसिव रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फर्टिलिटी कहीं ये भी कहता है कि जो लोग कंसीव करना चाहते हैं उनके लिए भी 2023 की एनर्जीज काफ़ी बेहतर रहती हुई दिख रही हैं। एंड सेकेंड है आपके लिए हेमॉक, और ये कार्ड कहता है rest, relax, time off, pause, suspend, sleep, recovery, find relief, vacation, waiting. तो देखिए यहाँ पर कहीं हो सकता है कि वेकेशन पे आप जा रहे हैं और कहीं एक 2023 रिलैक्सिंग एनर्जीज आपके लिए लेकर आ रहा है। पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेकर बहुत सारी चीज़ें हो रही थी या फिर आप बिल्कुल भी आराम नहीं कर पा रहे थे, बिल्कुल भी आप रेस्ट नहीं कर पा रहे थे, तो 2023 will be a period जहाँ पे आप रेस्ट करते हुए दिख रहे हैं, एक सॉरी आराम ज़्यादा चीज़ों को लेकर रहता हुआ दिख रहा है, एक रिलैक्सिंग एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए देखिए हो सकता है कि कार्ड्स आपको मैसेज दे रहे हैं कि कैसे आप you know थोड़ा सा ब्रेक भी लें, थोड़ा सा आराम भी करें, थोड़ा सा साथ के साथ इन दोनों चीज़ों को यानी कि वर्क और रेस्ट को साथ के साथ लेके चलें, इसके ऊपर आप फोकस करें। टेलीफोन का कार्ड कनेक्शन की बात करता है, कम्युनिकेशन, कॉन्वर्सेशंस, गेटिंग थ्रू की बात करता है, मैसेज की बात करता है, loud and clear reaching out की बात करता है, इनर वॉइस थ्रोट चक्रा की बात करता है। तो देखिए अगेन कितनी ब्यूटीफुली जो अभी मैंने आपको बोला कि आपने कम्युनिकेशन पे ख्याल रखना है, कम्युनिकेशन एक ज़रिया रह सकता है आपके गोल्स को अचीव करने का। और टेलीफोन का card actually you know exactly मैं कहूँगी सेम आपको मैसेज दे रहा है। तो ये चीज़ें बेहतर हो रही हैं, इन चीज़ों पे आप वर्क कर रहे हैं और इन चीज़ों की वजह से बाकी चीज़ें भी बेटर होती हुई दिख रही हैं। तो देखिए कम्युनिकेशन बेटर हो रहा है, कनेक्शंस आपके स्ट्रांग हो रहे हैं, जो भी लोग you know आपके आसपास हैं। अगेन देखिए रिलेशनशिप्स की बात कर रहा है और टेलीफोन का कार्ड लिटरली अगर हम देखें तो ये भी कह रहा है कि अगर आप नया एक्सपेंसिव फ़ोन लेना चाह रहे हैं या फिर अदरवाइज़ भी 2023 में अगर आप फ़ोन ख़रीदना चाह रहे हैं तो आप ख़रीद पाएंगे, और अगर आप नहीं भी ख़रीदना चाह रहे हैं तो ऐसे सर्कमस्टांसेस, ऐसे सिचुएशंस बन सकते हैं जहाँ पे आप एक नया फ़ोन ख़रीद रहे हैं। तो ये ओवरऑल आपका हो गया। यस, हम सिग्निफिकेंट मंथ्स भी आपके लिए वर्गोस देख लेते हैं। तो June, August and September, these will be the significant months for you in 2023, June, August, September. तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए 2023 की ओवरऑल एक रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों के जवाब मिले हैं, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।